प्रदेश के समस्त शिक्षामित्र भाइयों बहनों, मैं जितेंद्र शाही। सबसे पहले मैं बता दूं, पिछले ऑडियो में मैंने कहा था कि shikshamitra का भविष्य उज्जवल होने पर ही अपना ऑडियो प्रेषित करूंगा, लेकिन सोशल मीडिया पे तरह तरह की खबरें वायरल करके शिक्षामित्रों को हतोत्साहित किया जा रहा है, जिससे shikshamitra गलत गलत निर्णय ले रहे हैं और परिवार उनका बिखर रहा है। ऐसा कदापि न करें। ऐसे shikshamitra भाइयों बहनों से मेरा करबद्ध आग्रह और निवेदन है कि ऐसा निर्णय लेंगे तो आपका परिवार बिखर जाएगा, कोई परिवार के आगे पीछे दिखाई नहीं देगा। तो मैं बार बार करबद्ध आग्रह कर रहा हूं कि ऐसा निर्णय कतई न लें, कदापि न लें, क्योंकि जितेंद्र शाही आपके सुख में भी था खड़ा, दुख में भी खड़ा है। आप विश्वास किए हैं तो विश्वासघात नहीं होने दूंगा। मानदेय के लिए सब लोग व्यथित और पीड़ित हैं। इस समय से मानदेय भुगतान नहीं हुआ, इस बार थोड़ा लेट हो गया। मैं क्षमा चाहता हूं, क्योंकि मैं लखनऊ जाकर वित्त विभाग से लेकर शासन तक प्रयास किया, लेकिन कारणों मानदेय निदेशालय तक अभी तक आदेश नहीं गया। और आदेश की तैयारी है, आने वाला जो सप्ताह आ रहा है उसमें निदेशालय तक पहुंच जाए और निदेशालय से जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कार्यालय तक पहुंच जाए और जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कार्यालय से तत्काल मानदेय का भुगतान हो जाए। ये मैं प्रयास कर रहा हूं। यह सुनिश्चित होगा कि जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कार्यालय तक मानदेय पहुंचते ही आपके खाते में ट्रांसफर करवाऊंगा, ये आपको विश्वास दिला रहा हूं। एक शुरुआत किया हूं, अच्छा संदेश देना चाहता हूं। गुरु गोरखनाथ जी के धरती से एक शिक्षा उन्नयन गोष्ठी का आयोजन किया गया है। माननीय मुख्यमंत्री जी, माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी पूर्णतः रूप से शिक्षा मित्रों की समस्याओं पर गंभीर है। बहरहाल इस समय आप थोड़ा सा टीका टिप्पणी से परहेज करें, बचे भी, और आपका भविष्य उज्जवल होगा, होने जा भी रहा है, जैसा कि आप देखेंगे। ये जो भी खबरें वायरल की जा रही है इसमें दूर दूर तक सत्यता नहीं है, बिल्कुल निराधार है। कुछ लेखक लोग आ गए हैं जो उनकी लेखनी से shikshamitra हतोत्साहित हो रहे हैं।
ऐसे लेखक लोगों से मैं निवेदन करना चाहता हूं, थोड़े दिन तक अपनी लेखनी अपने पास रखें, अपनी कार्रवाई अपने पास रखें तो बेहतर होगा। shikshamitra की जिंदगी के साथ खिलवाड़ न खेलें, और जिंदगी के साथ खिलवाड़ खेलेंगे आप लोग तो आपके जिंदगी के साथ खिलवाड़ भगवान खेलेंगे। मैं आप लोगों से निवेदन करना चाहता हूं, shikshamitra भाइयों बहनों, आप धैर्यता और दृढ़ता के साथ बेसिक शिक्षा विभाग से जो भी दिशा निर्देश आपको मिल रहा है, बेसिक शिक्षा की गुणवत्ता परक पर वह कार्रवाई वो समय अनुसार सुनिश्चित करें। उस पर कोई टीका टिप्पणी करे तो उसको मुंह तोड़ जवाब दें, क्योंकि बेसिक शिक्षा की सुधार ही आपका भविष्य है। बेसिक शिक्षा का सुधार ही आपका भविष्य तथा परिवार उज्जवल है। बेसिक शिक्षा का सुधार ही आपके बच्चों का भविष्य भी उज्जवल है। वही हमारी पूंजी है, वही हमारी धरोहर भी है। इसी के साथ आदरणीय जिला अध्यक्ष हमारे प्रदेश पदाधिकारी श्री गदाधर दुबे जी से बात हुई है। दो दिन से लगातार हम लोग संपर्क में हैं। तेईस तारीख का दिन सुनिश्चित किया गया था। गोरखपुर की धरती से एक शिक्षा उन्नयन गोष्ठी का आयोजन किया जाएगा और शिक्षा उन्नयन गोष्ठी के आयोजन से ही शिक्षा उन्नयन गोष्ठी के आयोजन से ही आपका भविष्य का मार्ग प्रशस्त होगा, उज्जवल होगा, सुधार होगा, आप खुद देखेंगे। shikshamitra के जो भी गोरखपुर के हमारे पदाधिकारी हैं, चाहे ब्लॉक से लेकर जिला, जिला से लेकर मंडल, सभी तत्परता के साथ संख्या बल को उपस्थिति कैसे कराई जाएगी यह तय कर लें। आपको सूचना दी जाएगी और उसी सूचना के अनुसार, उसी समय के अनुसार आपको गोरखपुर में उपस्थित होना निश्चित है। अगल बगल के गोरखपुर के मंडल के जो भी पदाधिकारी मेरे हैं, जितने जनपद के पदाधिकारी हैं, वो सभी पदाधिकारियों की भी उपस्थिति अनिवार्य होगी। वो भी अपनी तैयारी कर लें। बीस तारीख, बीस जनवरी साढ़े सात बजे आपको अवगत कराया जाएगा कहाँ कैसे आपको उपस्थित होना है। मैं shikshamitra भाइयों एवं बहनों से कहना चाहता हूं, आपकी कारवां, आपकी जज्बा, आपका जोश होश में रहना चाहिए। होश ही आपकी पूंजी होगी, होश ही आपकी जिंदगी होगी, होश ही आपकी धरोहर होगी। इसी के साथ मैं पुनः अपने वाणी को दोहराते हुए, रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाई। मैं माननीय मुख्यमंत्री जी को, माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी को कृतज्ञता धन्यवाद ज्ञापित करते हुए वाणी को विराम देता हूं। जय शिक्षक, जय शिक्षा में समाज।